आज हम लेकर आए हैं हिंदू विधि। दोस्तों, हिंदू विधि में हमने दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो लघु उत्तरीय हैं और एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत हेल्पफुल है। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। दोस्तों, पहले नंबर में हमने लिया हिंदू कौन है। जनरली हिंदू विधि का है, Hindu Law का एग्ज़ाम है, तो इसमें पूछ लेते हैं कि हिंदू कौन होता है। यज्ञ पुरुष दास बनाम मूलदास 1966 के निर्णय में उच्च न्यायालय ने हिंदू कौन है इस प्रश्न पर विचार किया और कहा कि ऐतिहासिक रूप में हिंदू शब्द किसी धर्म विशेष का संकेत नहीं करता, मूलतः एक भौगोलिक सीमा के अंतर्गत रहने वाले व्यक्तियों को इंगित करता है। इस परिभाषा के अनुसार निम्न व्यक्ति हिंदू हैं क्योंकि इन्हीं पर हिंदू विधि लागू होती है, वे निम्न हैं। दोस्तों, इसमें हमने क्लॉज ले लिए हैं, आप इसको तीनों क्लास पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा हिंदू कौन है या हिंदू विधि किस किन किन के ऊपर लागू होती है। दोस्तों, नंबर वन में है वे व्यक्ति जो धर्मतः हिंदू हैं, वैसे वे व्यक्ति जो धर्मतः हिंदू हैं, और दूसरे जैन या बौद्ध या सिख, इनके ऊपर भी हिंदू विधि लागू होती है। नंबर दो पर है वे व्यक्ति जो हिंदू, जैन, बौद्ध या सिख माता पिता की संतान है। नंबर तीन पे है वे व्यक्ति जो मुसलमान, ईसाई, पारसी या यहूदी नहीं है। तो Hindu Law उन पर भी लागू होता है जो मुसलमान, ईसाई, पारसी या यहूदी नहीं है, उन पर भी Hindu Law लागू होता है। ये हमारा नंबर वन था क्वेश्चन, हिंदू कौन है। और नंबर टू देखते हैं, प्रथाएं रूढ़ियाँ, कस्टम्स क्या क्या होते हैं। Hindu Law में कस्टम्स के बारे में बहुत पूछा जाता है, तो दोस्तों इसके विषय में भी जान लेते हैं हम। प्रथाएं वे नियम हैं जो किसी परिवार, वर्ग अथवा स्थान विशेष में बहुत पहले से चले आने के कारण विधि से बाध्यकारी मान्यता प्राप्त कर लेते हैं। इनका कहने का मतलब है कि प्रथाएं बहुत दिनों से जो चलती चली आ रही हैं वही हमारी प्रथाएं होती हैं। प्रीवी काउंसिल की जुडिशियल कमेटी ने प्रथाओं के विषय में यह कहा था कि प्रथाएं किसी स्थान विशेष, जाति अथवा परिवार विशेष के चिरकालीन प्रयोग के कारण विधि के मान्यता प्राप्त नियम हैं। ये प्राचीन हो, निश्चित हो तथा विवेकपूर्ण हो, और यदि विधि के समानता नियमों के विरोध में हो तो उनका आशय बहुत ही सावधानी से, और यदि विधि के समानता हो। यद्यपि प्रथाएं तथा रूढ़ियाँ एक दूसरे की पर्यायवाची मानी जाती हैं। जो प्रथाएं और रूढ़ियाँ होती हैं, शायद एग्जाम में लिख कर आ जाए कि रूढ़ियाँ के विषय में बताइए, ये प्रथाएं ही होती हैं, एक दूसरे की पर्यायवाची मानी जाती हैं, फिर भी इनमें भेद किया जाता है। प्रथाएं उन नियमों को संबोधित करती हैं जिनका प्रमुख लक्षण प्राचीन है तथा रूढ़ियाँ उनकी अपेक्षा कम प्राचीन होती हैं। दोस्तों, ये हमने इम्पोर्टेंट ये लिखी है, इसको आप इस क्वेश्चन में लिख देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट लगेगा, एग्जामिनर के ऊपर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। हिंदू विधि के द्वारा समानता प्रथाओं को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। जो हमारी प्रथाएं हैं इनको तीन भागों में विभाजित किया जाता है। नंबर वन में है स्थानीय प्रथाएं, नंबर टू पे है वर्गीय प्रथाएं, नंबर थ्री पे है पारिवारिक प्रथाएं। दोस्तों ये हमारा हो गया रूढ़ियाँ, मतलब प्रथाओं के बारे में जो प्राचीन काल से चली आ रही हैं उनके विषय में बताया गया है। आप इसको समझ ही गए होंगे और आपको काफ़ी अच्छे तरीके से इसको करना है। अब ना आगे क्वेश्चन चलते हैं जो तीसरा नंबर हमने लिया है, मिताक्षरा तथा दया भाग में अंतर। दोस्तों यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार आ चुका है, तो आइए हम इसको समझते हैं। इसको हमने ग्राउंड में लिखा है, हमने इसके चार चार ग्राउंड लिखे हैं दोनों के, मिताक्षरा तथा दया भाग में डिफरेंस करने के लिए। मिताक्षरा का प्रचलन उत्तर भारत में अधिक है। मिताक्षरा का जो प्रचलन है ये उत्तर भारत में अधिक है। दया भाग का प्रचलन बंगाल तथा असम प्रदेश में है। जो दया भाग है इसका केवल बंगाल तथा असम प्रदेश में है, लागू होती है। नंबर टू पे है मिताक्षरा में सहदायिकी को संपत्ति का अधिकार जन्म से मिलता है, अतः पिता तथा पुत्र सहदायिकी होते हैं तथा संयुक्त परिवार की संपत्ति में सहस्वामी होते हैं। जहाँ पर मिताक्षरा लागू होती है वहाँ पर जो पिता और पुत्र होते हैं उनको जन्म से ही अधिकार मिल जाता है सहदायिकी संपत्ति पे, जो उनकी पूर्वज संपत्ति होती है, ऐसे आप समझ सकते हैं। लेकिन दया भाग में अंतर्गत संपत्ति पर अधिकार अंतिम स्वामी की मृत्यु पर उत्पन्न होता है। दया भाग में दे रखा है कि इसमें जो अंतिम स्वामी होता है उसकी मृत्यु के बाद उत्पन्न होता है अधिकार। अतः पिता के जीवन काल में पुत्र को पैतृक संपत्ति पर कोई अधिकार नहीं होता। जैसे कहते हैं ना पूर्वज संपत्ति, उस पर पुत्र का कोई अधिकार नहीं होता, ये दया भाग में दे रखा है। लेकिन इसका उल्टा मिताक्षरा में है, जो जो पुत्र जन्म लेता है उसके तुरंत बाद ही उसको जो पैतृक संपत्ति होती है पूर्वजों वाली, उस पर अधिकार हो जाता है। नंबर थ्री पे है मिताक्षरा शाखा में पुत्र संयुक्त परिवार की संपत्ति में पिता के विरुद्ध विभाजन की मांग करने का अधिकार रखता है। अगर मिताक्षरा में दे रखा है कि अगर पुत्र चाहे तो पिता से विभाजन का अधिकार मांग सकता है। नंबर तीसरे में है दया भाग में, दया शाखा में पिता के जीवन काल में पुत्र को संयुक्त परिवार संपत्ति पैतृक संपत्ति में विभाजन की मांग करने का अधिकार नहीं होता। दया भाग में पुत्र पैतृक संपत्ति में विभाजन की मांग का अधिकार नहीं रखता। नंबर चौथा है मिताक्षरा के अंतर्गत पिता को पैतृक संपत्ति का संयुक्त परिवार में हस्तांतरण का सीमित अधिकार होता है। लेकिन दया भाग में, दया भाग के शाखा में अंतर्गत पैतृक संपत्ति के हस्तांतरण का पूर्ण प्रतिबंधित अधिकार होता है, पूर्ण प्रतिबंधित अधिकार होता है। दोस्तों यह था हमारा मिताक्षरा और दया भाग, आप समझ ही गए होंगे। तो ये हमारा तीसरा क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा जो चौथा क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन है विवाह की आवश्यक शर्तें। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है, क्योंकि मोस्टली पूछा जाता है कि विवाह की क्या आवश्यक शर्तें हैं। तो इसको बहुत अच्छे तरीके से देखना।
इससे कई ऐसे क्वेश्चन बनते हैं जो आप अगर ये अच्छे से पढ़ लेंगे तो उससे आप कर सकते हैं। हिंदू विवाह की आवश्यक शर्तें। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में एक वैध हिंदू विवाह के लिए कुछ शर्तों का निर्धारण किया गया है। जो वैध हिंदू विवाह है उसके लिए कुछ शर्तें दी गई हैं जिनका अध्ययन किया जाना है। ठीक है, नंबर वन में है दोनों पक्षकारों में से किसी का पति या पत्नी विवाह के समय जीवित नहीं हो। नंबर दो पे है विवाह के समय दोनों पक्षकारों में से कोई पक्षकार विकृति के परिणाम स्वरूप सम्मत देने से असमर्थ ना हो। खा नंबर क्या दे रखा है, विद्यमान सम्मत देने में असमर्थ होने पर भी इस प्रकार के या इस हद तक मानसिक विकार से पीड़ित ना रहा हो कि वह विवाह और संतानोत्पत्ति के लिए अयोग्य हो। नंबर तीन पे है वर के लिए 21 वर्ष की आयु और वधू के लिए 18 वर्ष की आयु विवाह के समय पूरी कर ली गई हो। लड़की के लिए दे रखा है 18 वर्ष और लड़के के लिए 21 वर्ष दे रखी है। ये विवाह का तीसरा ग्राउंड है। चौथा क्या है, प्रत्येक को शासित करने वाली प्रथा में उन दोनों के बीच विवाह अनुज्ञान न हो। पक्षकार प्रसिद्ध नातेदारी की डिग्री में के भीतर नहीं है। पांचवा है पक्षकार एक दूसरे के सापिंड नहीं है। दोस्तों सापिंड नहीं होने चाहिए। अगर सापिंड में पिता की तरफ से पांच पीढ़ी तक और माता की तरफ से तीन पीढ़ी तक होता है। अगर ये पांच और तीन पीढ़ी के बीच में शादी नहीं हो सकती क्योंकि ये सापिंड में आते हैं। ठीक है, आप ये समझ लीजिए, पिता की पांच पीढ़ी तक और माता की तरफ से तीन पीढ़ी तक, इन दोनों के बीच शादी नहीं हो सकती। ठीक है, तो ये हमारा हो गया चौथा नंबर एक क्वेश्चन हो गया था विवाह की आवश्यक शर्तें। ये देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पांच हैं विवाह की आवश्यक शर्तें, इनको आप अच्छे से देख लीजिए। नंबर पाँच में है क्वेश्चन है सापिंड, अभी हम बात कर रहे थे उसी के लिए, ये देख लीजिए क्वेश्चन भी है। सापिंड, हिंदू विवाह अधिनियम की धारा तीन में सापिंड को परिभाषित इस प्रकार दी गई है। जो विवाह हिंदू विवाह अधिनियम है उसमें धारा तीन में दिया गया है सापिंड के बारे में। नंबर वन पे है किसी व्यक्ति के प्रति सापिंड निर्देश से इसका विस्तार माता से ऊपर वाली परंपरा में तीसरी पीढ़ी तक, जिसके अंदर तीसरी पीढ़ी भी है, पिता से ऊपर वाली परंपरा में पांचवी पीढ़ी तक, इसके अंतर्गत पांचवी पीढ़ी भी है, होता है। प्रत्येक अवस्था में परंपरा संबंधी व्यक्ति से ऊपर गिनी जाएंगी, जिसे कि पहली पीढ़ी गिना जाता है। दोस्तों जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि माता के ऊपर तीन पीढ़ी तक और पिता के ऊपर पांच पीढ़ी तक। नंबर दूसरे पे है कि दो व्यक्तियों में से सपिंड संबंध की सीमाओं के भीतर दूसरे परंपरागत अग्रपुरुष हैं, या यदि उनका ऐसा ही परंपरागत अग्रपुरुष है जो कि एक दूसरे के प्रति सापिंड संबंध की सीमाओं के भीतर है। इस प्रकार सापिंड संबंध निम्नलिखित को भी सम्मिलित करता है, जैसे सहोदर, सौतेला तथा सखा संबंधी। नंबर दूसरे में है वैध तथा अवैध रक्त से संबंधी। नंबर तीसरे में है दत्तक ग्रहण अथवा रक्त से संबंधी। ये हमारा है सपिंड। हम नीचे देखते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन, क्रूरता, क्रुएल्टी क्या है? क्रूरता की संकल्पना को भारतीय विधायिका के किसी भी विवाह का विच्छेद या विषय अधिनियम में परिभाषित नहीं किया है तथा न्यायालयों का मानना है कि क्रूरता के संकल्प को परिभाषित की परिधि में बांधना इसलिए खतरनाक तथा अवांछनीय है क्योंकि क्रूरता की परिभाषा देना कठिन है। फिर भी हम कह सकते हैं कि क्रूरता एक ऐसा आचरण है जिससे किसी के जीवन, अंग या मानसिक तथा शारीरिक स्वास्थ्य खतरा हो या इस प्रकार के खतरे की आशंका हो। क्रूरता विवाह विच्छेद तथा न्यायिक पृथक्करण दोनों उपचारों का एक आधार हो सकता है। इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। वन पर है शून्य विवाह। शून्य विवाह के बारे में हिंदू विवाह अधिनियम की धारा ग्यारह में यह विहित है, जो हिंदू विवाह के अधिनियम धारा है, यह विहित है कि यदि धारा पाँच के उपखंड एक, चार और पाँच की शर्तों के प्रतिकूल विवाह हो, मतलब दोस्तों अभी ना हमने विवाह के कंडीशन देखे थे ना पाँच, उसमें एक, चार और पाँच के शर्तों के प्रतिकूल विवाह हो तो इस अधिनियम में, इस अधिनियम के लागू होने के बाद संपन्न किया जाएगा तो वह विवाह शून्य तथा प्रभावहीन समझा जाएगा और पक्ष के याचिका देने से यह प्रभावहीन घोषित कर दिया जाएगा। इस धारा के अधीन विवाह का कोई पक्षकार विवाह को शून्य एवं अकृत घोषित करवा सकता है। यह धारा वाद दायर करने का अधिकार है, विवाह के प्रत्येक पक्षकार को प्रदान करती है, चाहे पुरुष हो महिला हो, दोनों के लिए यह शून्य विवाह करा सकती है। तो शादी ग्राउंड दे रखे हैं, एक, चार और पाँच को उल्लंघित करता हो तो प्रत्येक पक्षकार को प्रदान करती है। इस प्रकार निम्न विवाह प्रारंभ से ही प्रभावहीन समझे जाएंगे। देख लेते हैं हमने तीन है ग्राउंड। यदि किसी को पक्षकार के विवाह के समय दूसरा पक्षकार जीवित है, जब विवाह प्रतिष्ठित संबंधों के भीतर किसी प्रथा के अभाव में होता है, जब विवाह सपिंड के साथ किसी प्रथा के अभाव में होता है, ये तीनों ग्राउंड हैं। अगर ये होता है तो वो शून्य हो जाती है। विवाह इस धारा के अंतर्गत प्रारंभ से ही शून्य होता है अगर ये लागू होते हैं। नंबर आठ है शून्यकरणीय विवाह। धारा बारह के अनुसार कोई भी विवाह चाहे वह अधिनियम के लागू होने के पूर्व या बाद में संपन्न किया गया हो, निम्नलिखित आधारों पर शून्यकरणी समझा जाएगा। विवाह विधि अधिनियम के अनुसार भी शून्यकरणी विवाह के लिए नपुंसकता को आधार बनाया जा सकता है। शून्यकरणी का मेन मतलब समझ लीजिए, शून्यकरणी को शून्य भी कराया जा सकता है, रद्द भी कराया जा सकता है और चालू भी रखा जा सकता है। प्रत्युदाता का अस्वस्थ मस्तिष्क का होना, मतलब कोई पागल हो गया हो तो अगर कोई उसके साथ रहना चाहता है तो कोई दिक्कत नहीं, मतलब पहले शादी हुई उसके बाद अगर वो कुछ पागल हो गया, दिमाग का कमज़ोर हो गया, तो अगर उसके साथ रहना चाहता है तो रह सकती है, नहीं तो शून्य करा सकती है। याची अथवा कन्या के संरक्षक की सहमति वैवाहिक संस्कार के संबंध में बल प्रयोग द्वारा अथवा कपट द्वारा प्राप्त की गई थी, वहाँ वहाँ शून्य घोषित कराया जा सकता है। अगर कोई शादी में लड़की ऊपर प्रेशर डालकर किया गया है, मतलब कि जोर जबरदस्ती, तो भी शून्य विवाह कराया जा सकता है। यह कि विवाह के समय प्रत्युदाता याचिका के अतिरिक्त अन्य किसी व्यक्ति के गर्भिणी थी, तो इसमें भी शून्य कराया जा सकता है विवाह। ये मेन है शून्यकरणी विवाह के ग्राउंड है, चार ग्राउंड दे रखे हैं, हम इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, चारों ग्राउंड है, अच्छे से पढ़ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे जा चुके हैं शून्य शून्य और शून्यकरणी विवाह। जो हमारा नवा क्वेश्चन है फैक्टम वैलेट का सिद्धांत, ये सिद्धांत भी काफ़ी पूछा जाता है। फैक्टम वैलेट का सिद्धांत दत्तक से संबंधित है। फैक्टम वैलेट के सिद्धांत का प्रयोग लाभप्रद रूप से किया जा सकता है। दत्तक के मामले में इस सिद्धांत का प्रवर्तन औपचारिक समारोह, वरीयता तथा चुनाव एवं अन्य ऐसे ही नैतिक धार्मिक बिंदुओं के प्रश्न पर ही सीमित होता है। इसका कोई विधिक महत्व नहीं होता। मतलब जनरली जहाँ पर प्रश्न प्रश्न की बात होती है वहाँ पर इसका लागू किया जाता है फैक्टम वैलेट का सिद्धांत, कोई विधिक महत्व इसका नहीं होता। हिंदू विधि में दत्तक एक प्रकार का दान है। इसके तीन आवश्यक तत्व, दत्तक के तीन आवश्यक तत्व हैं, हमने लिखे हैं। ये अगर दत्तक क्वेश्चन भी पूछ लेता है दत्तक कौन है, तो उसके भी उसमें भी आप ये लिख सकते हैं ग्राउंड तीनों। पहला क्या है, दान देने की क्षमता होनी चाहिए। नंबर दो पे है दान या दत्तक लेने की सक्षमता होनी चाहिए, मतलब कि आप भी उसके लिए सक्षम हो। तीसरा है दान या दत्तक की विषय वस्तु होने की सक्षमता, अर्थात विषय वस्तु दत्तक दिए जाने के योग्य हो, मतलब जो पुत्र है वो दत्तक दिए जाने योग्य हो, मतलब ये नहीं कि पंद्रह सोलह साल का हो गया उसे दत्तक दिए दे रहे हैं, किसी को दान दिए दे रहे हैं, ऐसा नहीं होता।
ये सभी फैक्टम वैलेट सिद्धांत के बाहर हैं। ये जो हमने जितने ग्राउंड दे रखे हैं फैक्टम वैलेट के सिद्धांत के बाहर है। बस फैक्टम वैलेट का मोस्टली कब प्रयोग होता है? जब कभी प्रश्न चिन्ह लगता है, जैसे नैतिक धार्मिक बिंदुओं के प्रश्न पर ही सीमित है, वहाँ पर फैक्टम वैलेट का सिद्धांत प्रयोग किया जाता है। नंबर दस और सगा सौतेला सहोदर, मोस्टली दिमाग में आ जाता है कि सगा कौन होता है, सौतेला कौन होता है, सहोदर होता है, सहोदर कौन होता है। तो यही दसवां क्वेश्चन है, आज आप जान जाएंगे, आपके पूरे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। कोई दो व्यक्ति एक दूसरे के सगे संबंधी तब कहलाते हैं जबकि वे एक ही पूर्वज तथा उनकी एक ही पत्नी की संतान है। मतलब कि इसके रियल माता पिता होते हैं, मतलब एक पूर्वज भी वही है, माता पिता भी वही हैं, उन्हीं की दोनों संतानें हैं, वो हमारे होते हैं सगे। नंबर दूसरे में है, कोई दो व्यक्ति एक दूसरे के सौतेले संबंधी तब कहे जाते हैं जबकि वे एक ही पूर्वज किंतु उनकी भिन्न पत्नियों से उत्पन्न हुए हों। दूसरे हैं और पिता एक ही हैं, वे दो व्यक्ति एक दूसरे के सौतेले संबंध तब कहे जाएंगे। नंबर तीसरा है, कोई दो व्यक्ति एक दूसरे के सहोदर संबंधी तब होते हैं जबकि वे एक ही पूर्वज से किंतु उनकी भिन्न भिन्न पत्नियों से उत्पन्न हुए हैं। दोस्तों हमने ये दस क्वेश्चन देखे और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा और आपको समझ में भी आया होगा। दोस्तों इसका रिवीजन करिए और कई बार देखिए क्वेश्चन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।